दोस्तों, देश के छह राज्यों में सात विधानसभा सीटों पर मतगणना शुरू। बड़ी खबर से शुरुआत करेंगे दोस्तों। सबसे पहले हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें या हमें फेसबुक में देख रहे हैं तो फेसबुक को फॉलो, लाइक, शेयर करना ना भूलें। चलिए दोस्तों, हम बात करेंगे देश के छह राज्यों के सात विधानसभा सीटों पर सुबह आठ बजे से काउंटिंग शुरू हो गई है। यानी उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, केरल, झारखंड, उत्तराखंड और एक एक सीट पर 5 सितंबर को वोट हुई थी, जबकि त्रिपुरा में दो सीटों पर वोट डाले गए थे। बताते चले आपको दोस्तों कि चुनाव आयोग के मुताबिक सबसे ज्यादा जो वोट हुआ है, नवासी पॉइंट बीस प्रतिशत वोट त्रिपुरा के बॉक्सानगर सीट पर पड़े थे। सबसे कम पचास पॉइंट सतहत्तर प्रतिशत मतदान यूपी के घोसी सीट पर हुआ था। इसके अलावा त्रिपुरा के धनपुर सीट पर तिरासी पॉइंट छियानवे प्रतिशत वोट, पश्चिम बंगाल के धूपगुड़ी सीट पर अठहत्तर पॉइंट उन्नीस प्रतिशत वोट, केरल के पुथुपल्ली सीट पर बहत्तर पॉइंट छियासी प्रतिशत वोट और झारखंड के डुमरी विधानसभा में चौसठ पॉइंट पचासी प्रतिशत वोट और उत्तराखंड के बागेश्वर सीट पर पचपन पॉइंट चौवालीस प्रतिशत वोट पड़े थे। घोसी और धनपुर सीट पर मौजूदा विधायक के इस्तीफा देने की वजह से चुनाव हुए हैं। बाकी पांच सीटों पर मौजूदा विधायक के निर्धन के चलते चुनाव हुए हैं। दोस्तों, इस वक्त चर्चे पर है चूंकि एमआईएम ने इन सात सीटों पर सबसे जो है डुमरी विधानसभा सीट पर उन्होंने झारखंड के डुमरी विधानसभा में अपना उम्मीदवार उतारा था और सबकी निगाहें इस वक्त झारखंड के डुमरी के रिजल्ट पर है कि इस बार इंडिया गठबंधन के सामने में बड़ा चैलेंज और चुनौती है कि वहां का किस तरह से हवा और फिजा था और किस तरह से लोग वोट का इस्तेमाल किए हैं। सबकी निगाहें जैसे जैसे अपडेट मिलती है हम आपको बताएंगे, लेकिन एक बार आपको बताते चलें कि डुमरी में इस बार चौंकाने वाले जो आंकड़े आए हैं उससे सारे लोग परेशान हैं। खासतौर पर एमआईएम के चाहने वालों पर नाराजगी है और साथ ही साथ वो लोग इस वक्त दुआ कर रहे हैं कि झारखंड में एमआईएम के उम्मीदवार मौलाना अब्दुल मुबीन रिजवी को कामयाबी मिले। लेकिन एक नज़र झारखंड के डुमरी सीट पर हम बात करेंगे, इंडिया गठबंधन और एनडीए गठबंधन के उम्मीदवार के बीच कड़ा मुकाबला है और लगातार इन सीट को बहुत बारीकी से देखा जा रहा है। चुनाव के बाद लगातार रुझानों से ये पता चलता है कि एमआईएम को इस बार वहां पर कम वोट मिले हैं, लेकिन फिलहाल नतीजे आना बाकी है चूंकि मतगणना शुरू है और लगातार लोग उम्मीद लगाए हुए बैठे हैं कि एमआईएम के उम्मीदवार मुबीन रिजवी एमआईएम के समर्थक चाह रहे हैं कि वो कामयाब हो, चूंकि उनके सामने में भी बड़ा चैलेंज है। 2024 की शुरुआत करना है और पार्टी झारखंड में उपचुनाव में लोग सोच रहे थे कि झारखंड उपचुनाव से खाता खुले, चूंकि बिहार में इसी तरह से उपचुनाव हुआ था, किशनगंज सीट से एमआईएम ने पहली बार खाता खोला था। अब झारखंड पे नजर था, लेकिन झारखंड के जो नतीजे सामने में आ रहे हैं और साथ ही साथ जो है वो आपको दिखाएंगे। लेकिन फिलहाल बताते चलें कि डुमरी सीट पर इंडिया गठबंधन के जो झारखंड मुक्ति मोर्चा जेएमएम के तरफ से बेबी देवी को मैदान में उतारा था, तो उनके सामने में एनडीए गठबंधन की party all Jharkhand student union यानी ए जे एस यू के यशोदा देवी उम्मीदवार बनाया गया था। अब जो है दोनों उम्मीदवार का मुकाबला देखा जा रहा है। लोगों का मानना है कि दोनों का मुकाबला है। इस बार भी जो झारखंड में एमआईएम के उम्मीदवार मुबीन रिजवी हैं वो तीसरे स्थान पर रहेंगे। आपको बताते चलें कि मुबीन रिजवी इससे पहले भी झारखंड में विधानसभा चुनाव एमआईएम से लड़े थे, उस वक्त चौबीस हजार उसको वोट मिला था, लेकिन उस वक्त चौबीस हजार वोट पाने के बाद मुसलसल वो काम करते रहे। लेकिन इस बार इंडिया गठबंधन के वजह से वहां पर उनको बड़ा झटका महसूस हो रहा है। अब देखना यह है कि किस तरह का ये झटका है, क्योंकि आपके सामने बड़ा अपडेट आने वाला है और इस वक्त मतगणना चालू है और आपको हम अपडेट देंगे। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक शेयर कीजिएगा ताकि दोस्तों को भी सही अपडेट पहुंचे।